सिटी थाना पुलिस ने शायर के रोडवेज बसिस्टेंड इसे तिनारस होई कि यहाँ अपने पिता के साथ खाना खाने आई एक नावाली के साथ छेर चार करने का मामला सामने आया है प्रक्रण में सिटी थाने के कौंस्टेबल त्रेलोग सिंग की रत परता से आरोपी को त त्रोयंत पकर कर्थाने लाया किया जहाँ पर उसकी खिलाफ पॉक्सों एक्ट में मामला दर्ज करकारेवाही शुरू की गई है प्रक्रण की जाच महिला थाना प्रभारी विध्या मेना कर रही है डिप्टी मनिश कुमार चोधरी के अनुसार भीलवडा हाल मसुदा रोड पुलिया के पास निवासी एक व्यक्ती सोंबार शाम साथ बजे रोडवेज बसिस्टेंट पर अपनी दो नावालिक बच्चों के साथ खाना खाने के लिए पहुचा था खाना खाने के दुरान उसकी एक छोटी बच्ची ने कपड़ों पर खाना गिरा दिया था खाना खा जहाँ पर उसने बच्ची को अकेली पाकर उसके कपड़े उतारने लगा तथा उसके साथ दुश्कर्म के निया से छेड़ चाड़ करने लगा इस दुरान बच्ची के रोने की आवास सुनकर उसका पिता भी मोके पर पहुचा जिससे आरोपी ने वहाँ से भागने का प्रया आरे वाही शुरू की डिप्टी मनीश चोधरी ने बताया कि आरोपी शाहर में किसी पैट्रोल पंप पर तेल भरने का काम करता है और नर्शे में होने की कारण उसे जादा जानकारी नहीं मिल पाई है पुलिस द्वारा आगे की पूस्ताच की जा रही है शाम को साथ बजे की गतना है जिसमें एक वैक्ती जो भीलवाड़ा का निवासी है और अभी ऐस्ताई तोर पे मसूदा रोड पुलिया के वहाँ पे वो रहता है करीब शाम को साथ बजे जो इंदरा रसोई उजना है जो यहां ब्यावर बस्टेंड के ओपर जो चलती है वहां वो अपनी दो नाबागली बच्चियों को और खुद खाना खाने के लिए आया था तब ही उसकी चोटी बेटी ने अपनी कपड़े वगर गंदे कर दिये थे तो वो अपनी चोटी बेटी को साइड में ले जाके उसके कपड़े साफ कर रहा था उसकी पैंड तब ही उसकी जो बडी बेटी है वो थोड़ी दूर थी और वो बैटी भी थी तब ही वैक थी सुनील कठात जो नशे में था थोड़ा वो उस सोटी बच्ची के पास गया औ और उसके साथ गलत काम करने अगा प्रयास किया तो बस टैंड पे एक पुलिस करमी की 24 गंटे ड्यूटी रहती है तो इसी क्रम में वहां कॉंस्टेबल त्री लोक मोजूद था और उसने आज पास में सामान बेचने वाले जो लड़के होते हैं उसकी मदद से आरोपी को वहा अधर्जो है और विद्या मीना जो हमारे स्चो मेडम है वह इसका आगे इंवेस्टिकेशन करेगी है